हेलो बच्चों, welcome to my channel A R concept learning. आज जो हम चर्चा करने जा रहे हैं वो D.el.ed first year F4 subject जो है विद्यालय संस्कृति परिवर्तन और शिक्षक विकास, इसके नोट्स को देखेंगे। तो आप हमारे इस चैनल के साथ बने रहें। विद्यालय संस्कृति परिवर्तन और शिक्षक विकास, तो ये इकाई वन है कि विद्यालय संस्कृति और प्रबंधन यानी मैनेजमेंट की बात की जा रही है, स्कूल मैनेजमेंट। तो हम जानते हैं कि हर कार्य के लिए प्रबंधन की आवश्यकता होती है, चाहे वो घरेलू हो, व्यावसायिक हो या बड़ी-बड़ी संस्था हो, सब में बिना प्रबंधन के वो सही ढंग से नहीं चल सकती है। तो इसके पीछे क्या होता है, जटिल विद्यालय प्रबंधन होता है किसी विद्यालय को सुचारू रूप से चलने के लिए। विद्यालय प्रबंधन की अवधारणा, तो विद्यालय प्रबंधन का अर्थ ऐसी व्यवस्था से है जिसके माध्यम से विद्यालय के तमाम गतिविधियों को सुचारू रूप से किया जाता है। इसके अंतर्गत विद्यालय संसाधनों का प्रबंधन तथा मानव संबंधों का प्रबंधन आता है। अब हम बात कर रहे हैं कि विद्यालय प्रबंधन की आवश्यकता क्यों है। तो विद्यालय के दैनिक गतिविधियों का संचालन सुचारू रूप से करने के लिए विद्यालय के हर आयाम पर ध्यान दिया जाए ताकि विद्यालय का सर्वोत्तम विकास हो सके। विद्यालय भवन, मैदान, प्रयोगशाला, पुस्तकालय जैसे संसाधनों का बेहतर ढंग से उपयोग करना तथा इसे व्यवस्थित करने के लिए विद्यालय के सभी कर्मचारियों के साथ तालमेल बिठाना, विद्यालय तथा समाज के बीच अच्छा संबंध विकसित करना, इन सब के लिए विद्यालय प्रबंधन की आवश्यकता है। अब इसका उद्देश्य क्या है, तो बच्चों को समावेशी तथा लोकतांत्रिक शिक्षा प्रदान करना, विद्यालय में नवाचारी और सृजनात्मक कार्यों पर बल देना, पीने योग्य पानी, बिजली, स्वच्छता और सुरक्षा का इंतजाम करना, मानवीय, भौतिक व वित्तीय संसाधनों को व्यवस्थित करने के लिए विद्यालय को सुचारू रूप से चलाने आदि के लिए हमें विद्यालय प्रबंधन की जो उद्देश्य है प्रबंधन का संरचनात्मक समझ।
विद्यालय
तो विद्यालय प्रबंधन की संरचना में पांच जो तत्व होते हैं वो मूल्य होते हैं, जैसे भवन, विद्यार्थी, शिक्षक, समुदाय एवं स्थानीय प्रशासनिक संस्थाएं। ये पांच तत्व बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब विद्यालय भवन की बात कर ले तो विद्यालय प्रबंधन की संरचना में विद्यालय भवन की अहम भूमिका होती है। इसके अंतर्गत इमारत, स्थिति, जगह, खेल का मैदान, पुस्तकालय, प्रयोगशाला, छात्रावास, कक्षा कक्ष, फर्नीचर, ये सारी चीज़ें आती हैं। इन चीज़ों का निर्माण अगर सही तरीके से नहीं किया गया तो विद्यालय संचालन में मुश्किलें आ सकती है। इसके साथ साथ विद्यालय का उचित परिवेश, शुद्ध जल, वायु एवं प्रकाश का भी होना जरूरी है। विद्यार्थी, विद्यालय संरचना में सामान्यतः विद्यार्थियों को पढ़ाने, पढ़ने तथा शिक्षक को पढ़ाने वाले के रूप में देखा जाता है, लेकिन इस नज़रिए को बदलने की ज़रूरत है। हालाँकि विद्यालय से जुड़ा कोई भी निर्णय विद्यार्थी को ही केंद्र में रहकर लिया जाता है, जैसे पाठ्यक्रम का निर्माण करना हो या कोई आयोजन करना हो, उसमें विद्यार्थियों को ही केंद्र में लेकर निर्णय किया जाता है। यहाँ विद्यार्थियों को लाभ पाने वाले के रूप में रखा जाता है। विद्यार्थियों को सिर्फ शिक्षा ग्रहण करने वाले अंग के रूप में देखा जाता है और उन्हें विद्यालय प्रबंधन का अंग नहीं माना जाता है। लेकिन विद्यालय को कुछ, विद्यालय के कुछ कार्यों में विद्यार्थियों को भी जिम्मेदारी देनी चाहिए ताकि उन्हें एहसास हो कि वो भी विद्यालय प्रबंधन के एक हिस्से, एक हिस्सा है। विद्यार्थियों को जिम्मेदारी उनके कक्षा के हिसाब से देनी चाहिए। इन की भागीदारी बाल संसद एवं मीना मंच में देखा जा सकता है। पुस्तकालय का संचालन की जिम्मेदारी भी बच्चों को दी जा सकती है। और भी बहुत से ऐसे का, काम विद्यालय के अंदर होते हैं जिनकी जिम्मेदारी बच्चों को दी जा सकती है। शिक्षक एवं प्रधान शिक्षक, तो शिक्षक का एक विद्यालय के अंदर एक सक्रिय सदस्य होते हैं सबसे ज़्यादा प्रधानाध्यापक और शिक्षक। विद्यालय की सभी गतिविधियों और क्रियाओं को सुचारू रूप से चलाने में इनका अहम योगदान होता है। प्रधान शिक्षक योजना का निर्माण करते हैं और उसे शिक्षक अस्तित्व में लाते हैं। प्रधानाध्यापक कुछ कार्य शिक्षकों के साथ मिलकर करते हैं, जैसे विभिन्न पाठ्यक्रम, सहगामी क्रियाओं का संगठन, विभिन्न गतिविधियाँ तथा आयोजन का संचालन, आवश्यक कदमों के लिए विचार विमर्श करना, बच्चों का नामांकन लेना, इस तरह की चीज़ें प्रधानाध्यापक शिक्षकों के साथ विचार विमर्श करने के बाद लेते हैं। प्रधानाध्यापक निर्देशक की भूमिका निभाते हैं और शिक्षक बच्चों के विकास पे ध्यान देते हैं और बच्चों का मार्गदर्शन करते हैं, उन्हें सही गलत का पहचान सिखाते हैं। विद्यालय प्रबंधन की संरचना का जो चौथा मुख्य तत्व है वह है समुदाय। विद्यालय प्रबंधन की संरचना में समुदाय को भी अहम स्थान मिलता है। मान लीजिए नामांकन के बाद बच्चे स्कूल नहीं आते तो यहाँ समुदाय आगे बढ़कर बच्चों को विद्यालय जाने के लिए प्रेरित करेंगे। विद्यालय अगर सुचारू रूप से नहीं चल रहे हैं, अगर विद्यालय सुचारू रूप से नहीं चल रहे हैं या वहाँ किसी का मनमानी चल रहा है तो समुदाय इसमें दखल देकर इसे सही कर सकता है। विद्यालय में शिक्षण कार्य समय सारिणी अनुरूप, समय सारिणी के अनुरूप नहीं चल रहा हो या मिड डे मील में कोई गड़बड़ी हो तो समुदाय शिक्षक अभिभावक बैठकर ये विचार विमर्श कर सकते हैं। विद्यालय प्रबंधन की संरचना में समुदाय की भूमिका के अंतर्गत ग्राम पंचायत, प्रखंड पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम की महत्वपूर्ण भूमिका दिखाई दे रही है। और ये पांचवा तत्व है प्रशासनिक संस्थाएँ। प्रशासनिक संस्थाएँ विद्यालय सुचारू रूप से चल रहा है या नहीं इसकी जांच करती है। विद्यालय कार्य संवैधानिक रूप से हो रहा है या नहीं इस पे नज़र रखती है। साथ ही विद्यालय को दिशा निर्देश भी करते हैं, जैसे ज़्यादा गर्मी बढ़ जाने पर या बाढ़ आ जाने पर विद्यालय को बंद करने के आदेश देते हैं। विद्यालय प्रबंध की व्यवस्था और अंतर्निहित मान्यताएं, विभिन्न घटक, कार्य, संस्कृति, अनुशासन, समय प्रबंध, आपदा प्रबंध, बाल संसद व मीना मंच की भूमिका।
यानी विद्यालय प्रबंध की व्यवस्था में ये सारी चीज़ें किस तरह से सपोर्ट करती है। तो समय प्रबंध, विद्यालय का सुचारू रूप से चलना ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि इसके सभी कार्य सही समय पर हो, ये भी महत्वपूर्ण है। तो विद्यालय के दिन की शुरुआत को लेकर आखिरी घंटे तक का समय सारणी तैयार किया जाता है। साथ ही वार्षिक कैलेंडर, परीक्षाओं का कैलेंडर, आयोजनों का कैलेंडर इत्यादि तैयार किया जाता है, जिसमें विद्यालय अपना सभी कार्य सही समय पर कर पाता है। विद्यालय सारणी कई स्तरों पर तैयार किया जाता है, इसमें से कुछ निम्नलिखित हैं। दिनचर्या दिनचर्या के अनुसार समय सारणी। तो एक पूरे पूरे दिन का किस तरह का समय सारणी होगा, जैसे विद्यालय की, की जो शुरुआत है वो चेतना सत्र से होती है। इसके बाद विभिन्न विषयों के लिए घंटी बजाई जाती है। इसमें विभिन्न विषयों के साथ साथ खेलकूद, गीत संगीत के लिए भी जगह बनाई जाती है। चेतना सत्र विद्यालय का एक ख़ास हिस्सा है। इसमें प्रार्थना, प्रेरक प्रसंग, सूचना प्रसारण, शारीरिक स्वच्छता जांच, उद्घोषणा, योगा इत्यादि गतिविधियों गतिविधियाँ की जाती है। चेतना सत्र का सही संचालन विद्यालय के सफलता का सूचक होता है। रुचिकर चेतना सत्र का सकारात्मक प्रभाव बच्चों पर होता है। कक्षा अनुसार समय सारणी, यह समय सारणी हर एक कक्षा के लिए बनाई जाती है। इसमें लिखा होता है कि कौन सी घंटी, कौन सा विषय कब पढ़ाया पढ़ाई होगी और उसे कौन शिक्षक पढ़ाएँगे, उनका नाम भी लिखा रहता है। साथ ही खेलकूद और अन्य गामी क्रियाओं का भी वर्णन रहता है। शिक्षक अनुसार समय सारणी, इस प्रकार का समय सारणी शिक्षकों के लिए बनाया जाता है। इस समय सारणी को दो की दो प्रति होती है, एक प्रति प्रधानाध्यापक कार्यालय में रहता है और एक शिक्षक के पास। इसके हिसाब से शिक्षक शैक्षणिक कार्य करते हैं। यह समय सारणी प्रधानाध्यापक के लिए बहुत आवश्यक होता है। इससे पता चलता है कि कौन शिक्षक किस कक्षा में क्या पढ़ा रहा है। पाठ्यक्रम अनुसार समय सारणी, सभी विद्यालयों के पाठ्यक्रम में थोड़ा अंतर होता है। केंद्रीय विद्यालय का अलग पाठ्यक्रम होता है, राज्य विद्यालय का अलग पाठ्यक्रम होता है। तो यह विद्यालय स्तर पर प्रत्येक विषय के पाठ्यक्रम अनुसार बनाया जाता है। इसमें विषय की पढ़ाई प्रत्येक सत्र में सही समय पर हो जाती है। विद्यालय विद्यालय संपूर्ण समय सारणी, इस समय सारणी में विद्यालय के सभी कार्यों का वार्षिक कैलेंडर तैयार किया जाता है।
संपूर्ण।
बच्चों का नामांकन, शैक्षणिक कार्यक्रम, राष्ट्रीय त्योहारों, अवकाश, अन्य गतिविधियों व कार्यक्रम, शिक्षक अभिभावक बैठक इत्यादि का उल्लेख रहता है। तो इस तरह से ये सब समय सारणी बना सकते हैं। आपदा प्रबंधन, बिहार एक ऐसा राज्य है जहाँ आपदाओं का क्या होता है, संकट हमेशा बना रहता है। आपदाएँ दो प्रकार की होती है, प्राकृतिक होती है और एक मानव जनित होती है। प्राकृतिक आपदा में भूकंप और बाढ़ का खतरा रहता है और मानव जनित में कमजोर दीवारों का टूट कर गिरना, रेल या सड़क दुर्घटना, आग लग जाना, बिजली का करंट लगना, ये सारी प्रा मतलब मानव जनित आपदा है। ऐसे में शिक्षकों का कर्तव्य बनता है कि वो बच्चों को इस संकट से अवगत कराए और आपदा प्रबंधन। बिहार एक ऐसा राज्य है जहाँ आपदाओं का संकट हमेशा बना रहता है। आपदाएँ दो प्रकार की होती है, प्राकृतिक और मानव जनित। प्राकृतिक आपदा में भूकंप और बाढ़ का खतरा रहता है और मानव जनित में कमज़ोर दीवारों का टूट कर गिरना, रेल या सड़क दुर्घटना, आग लग जाना, बिजली का करंट लगना, ये सारी चीज़ें आती है। ऐसे में शिक्षकों का कर्तव्य बनता है कि वो बच्चों को इन संकटों से अवगत कराए और इन सबसे बचने का उपाय बताए। यही नहीं, विद्यालय का यह भी कर्तव्य है कि वो समाज को इसके लिए जागरूक करे और ऐसे संकटों से बचने के लिए सुरक्षा उपाय हमेशा तैयार रखे। विद्यालय में आपदा प्रबंधन के दृष्टिकोण से सुरक्षा शिक्षा के अंतर्गत चार प्रमुख पहलुओं पहलुए रखे गए जो निम्नलिखित है। तैयारी, विद्यार्थी और लोगों को जागरूकता फैलाना कि वह किस तरह से तैयार है किसी भी आपदा का सामना करने के लिए। मदद, अनुक्रिया, आपदा के समय या बाद में या पहले सुरक्षात्मक उपाय मदद कहलाते हैं। घायलों के लिए चिकित्सीय व्यवस्था करना, प्रभावित लोगों को सुरक्षित स्थान की व्यवस्था करना, खोए हुए लोगों को खोजने के लिए गठन मतलब गठन करना या मदद करना। और ये तीसरा स्टेप है पुनर्वासन, यानी आपदा से प्रभावित लोगों को फिर से उचित स्थान पर ठहराने की व्यवस्था पुनर्वासन कहलाती है। संक्रमित बीमारियों को फैलने से रोकने का उपाय करना, प्रभावित लोगों का मनोबल बढ़ाना ताकि वो हिम्मत रखे, आपदा के बाद मलबे से उपयोगी वस्तुओं को छांट कर अलग करना, प्रभावित लोगों को वित्तीय सहायता करना और अस्थायी रोजगार की व्यवस्था। और फोर्थ जो है लास्ट है निवारण, यानी आपदा की रोकथाम के लिए पहले से की जाने वाली उपाय निवारण कहलाती है। खतरा प्रभावित क्षेत्रों से दूर आबादी बसाया जाए, भवनों के निर्माण के समय अपराध रोधी उपायों को ध्यान में रखा जाए, समुदाय में जागरूकता फैलाया जाए, आपदा के समय क्या करना चाहिए इसका प्रशिक्षण देना, ये निवारण कहलाता है। इस प्रकार से आ, उपाय के अमल में लाने से आपदाओं के बाद कम नुकसान होगा। इस तरह से हम आपदा का प्रबंधन कर सकते हैं। नेक्स्ट है बाल संसद। बाल संसद बाल संसद विद्यालय के विद्यार्थियों का एक मंच है जहां वे खुलकर अपने अधिकारों की बात कर सकते हैं। इससे बच्चों में जीवन कौशलों का विकास होता है, निर्णय लेने की क्षमता का विकास होता है एवं विद्यालय प्रबंधन में उनकी भागीदारी सुनिश्चित होती है। बाल संसद का गठन, बाल संसद का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। हर सत्र के पहले महीने में बाल संसद का गठन कर लिया जाता है। प्रधानाध्यापक एवं शिक्षक को बाल संसद का गठन करने का दायित्व दे दिया जाता है। संयोजक शिक्षक सभी बच्चों को पूर्व सूचना देकर बुलाते हैं। सभी विद्यार्थियों को वर्ग अनुसार बैठाया जाता है। इसके बाद सभी बच्चों को बाल संसद के बारे में विस्तार से बताया जाता है। उसके बाद सभी विद्यार्थियों में से एक प्रधान प्रधानमंत्री और एक उप प्रधानमंत्री चुना जाता है।
इसमें एक लड़की का होना आवश्यक है। इस चयन के बाद सभी वर्गों के बच्चों को पांच समूहों में इस तरह से बांटा जाता है कि विभिन्न प्रकार के बच्चे सभी समूह में हो। इस समूह का नाम महापुरुषों, नदियों, फूलों, पहाड़ों के नाम पे रखा जाता है। प्रत्येक समूह में एक मंत्री और एक उपमंत्री को चुना जाता है। इसमें से भी एक लड़की अनिवार्य रूप से होती है। इसके बाद प्रधानमंत्री द्वारा सभी मंत्री और उपमंत्री की बैठक बुलाई जाती है तथा दायित्वों का बंटवारा किया जाता है। तो बाल संसद के मंत्री निम्नलिखित हो सकते हैं: प्रधानमंत्री एवं उप प्रधानमंत्री, शिक्षा मंत्री एवं उप शिक्षा मंत्री, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता मंत्री, जल कृषि मंत्री, पुस्तकालय एवं विज्ञान मंत्री, सांस्कृतिक एवं खेल मंत्री। बाल मंच के बाद अब हम बात करते हैं मीना मंच की। मीना मंच किशोरियों का एक ऐसा समूह है जो बालिका शिक्षा की बाधाओं को दूर कर समाज को एक आदर्श प्रस्तुत करता है। इसके सदस्य लड़कियों को विद्यालय जाने के लिए प्रेरित करते हैं। इसका गठन एवं शिक्षण शिक्षक का प्रधान शिक्षक की देखरेख में किया जाता है। शिक्षक का काम है मंच को सक्रिय बनाना, मीना मंच का गठन करना, बैठक करवाना और योजना बनाना। मीना मंच में से एक किशोरी को चुना जाता है जो प्रेरक के रूप में मानी जाती है। इसका कार्य है मंच का नेतृत्व करना। सभी सदस्य सप्ताह में एक बार मिलकर योजना बनाते हैं। यह बैठक मध्यकाल या विद्यालय के छुट्टी के बाद किया जाता है। मीना मंच के सदस्यों का प्रमुख कार्य निम्नलिखित है। अनुमांकित या अनियमित बच्चों को विद्यालय से जोड़ना, लड़कियों को शिक्षा, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता के प्रति जागरूक करना, विद्यालयी गतिविधियों में लड़कियों की भागीदारी बढ़ाना, दहेज प्रथा एवं बाल विवाह के लिए समाज को जागरूक करना, लड़कियों के लिए विभिन्न प्रति प्रतियोगिताओं का आयोजन करना। मीना मंच का उद्देश्य निम्नलिखित है। यह देखना कि लड़कियाँ सही आयु में स्कूल में दाखिला लेती है या नहीं लेती है, लड़कियाँ प्रतिदिन विद्यालय आए, इसके व्यक्तित्व में निखार आए, लड़कियों लड़कियों में नेतृत्व व सहयोग की भावना जागृत हो, शिक्षा से जुड़े मुद्दों पर जागरूकता पैदा करना। विद्यालय प्रबंधन से संबंधित दस्तावेजों की समझ, विभिन्न रिकॉर्ड संकलन एवं उपयोगिता। तो ये सारी चीज़ें दी गई है कि किस तरह से विद्यालय में जो भी रिकॉर्ड है, संकलन है या उसकी क्या उपयोगिता है। दो तरह के अभिलेख होते हैं, समान अभिलेख और वित्तीय अभिलेख। तो ये सारी चीज़ें दी गई हैं। विद्यालय में दिन की शुरुआत, चेतना सत्य की समझ, इसके बारे में बताया गया है। इस तरह से यूनिट वन कंप्लीट होता है। शिक्षा के अधिकार के अंतर्गत विद्यालयीय व्यवस्था में परिवर्तन। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में पारित हुआ और 1 अप्रैल 2010 में लागू किया गया। इस अधिकार के आने के पीछे लंबा इतिहास है। 1910 के गोखले बिल से लेकर भारत के आज़ाद होने तक भारतीय संविधान सभा में शिक्षा के मुद्दे पर बहस होती रही है। उस समय यह अधिकार को संविधान के किस भाग में रखा जाए, इस पर दो मत थे। पहला यह था कि शिक्षा को मूल अधिकारों में शामिल करना चाहिए और दूसरा था कि नीति निर्देशक सिद्धांतों के अंतर्गत अनुच्छेद 45 में शामिल किया जाना चाहिए। अंततः इसे अनुच्छेद 45 में शामिल किया गया और कहा गया कि संविधान लागू होने के 10 वर्ष के भीतर 14 वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए शिक्षा की व्यवस्था राज्य व केंद्र सरकार द्वारा कर लेनी चाहिए। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश सरकार के मुकदमे का निर्णय आया कि इसे मूल अधिकारों के तहत रखना चाहिए। इसलिए 2002 में संविधान के की छियासीवें संविधान संशोधन विधेयक को पारित किया गया। इसमें कहा गया है कि शिक्षा के अधिकार को जीवन जीने की स्वतंत्रता से जोड़कर रखना चाहिए। अतः इस अधिकार को अनुच्छेद 21 जो कि जीवन जीने की स्वतंत्रता से संबंधित है में 21 ए में जोड़ा गया। इस अधिनियम को बनाने में बनाने में आठ वर्ष लग गए और अंततः 2009 में पारित हुआ। इसमें कहा गया कि शिक्षा बच्चों का मूल अधिकार है। सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना सरकार का दायित्व है। शिक्षा अधिकार अधिनियम का प्रमुख बिंदु निम्नलिखित है। छः से चौदह वर्ष की आयु वाले सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना राज्य तथा केंद्र सरकार की जिम्मेदारी होगी। हर एक आवासीय क्षेत्र में एक किलोमीटर दायरे में कक्षा पाँच तक के प्राथमिक विद्यालय होंगे। हर एक आवासीय क्षेत्र में तीन किलोमीटर दायरे में एक कक्षा एक कक्षा से आठ तक का मध्य विद्यालय होगा। प्रारंभिक कक्षा यानी कक्षा आठ तक या चौदह वर्ष तक के बच्चों को किसी कक्षा में असफल घोषित नहीं किया जाएगा। किसी भी बच्चों को उनके आयु अनुसार कक्षा में दाखिला दिया जाएगा। सभी निजी व सरकारी विद्यालयों में 25 प्रतिशत सीट वंचित तथा आर्थिक दृष्टि से कमजोर बच्चों के लिए किया जाएगा। जिन बच्चों का नामांकन आरक्षण के आधार पर होगा उनके फीस का खर्च राज्य व केंद्र सरकार विद्यालय को मुहैया कराएगा। विद्यालय में प्रवेश देते समय विद्यार्थियों तथा अभिभावकों के साथ साक्षात्कार नहीं किया जाएगा और आरक्षित कोटे वाले बच्चों से किसी तरह का दान शुल्क नहीं लिया जाएगा। समावेशी शिक्षा के अनुरूप विद्यालय संगठन व प्रबंधन। अगला जो टॉपिक है ये कि समावेशी शिक्षा का अर्थ है सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ विशिष्ट बच्चों को भी समान शिक्षा प्रदान करना। विशिष्ट बच्चों का अर्थ है ऐसे बच्चे जो शारीरिक रूप से विकलांग हो या उसमें कोई शारीरिक कमियाँ हो, जैसे चलने में कठिनाई होना, सुनाई नहीं देना, दिखाई नहीं देना, इस तरह की चीज़ें आती है। तो उन सबों को एक साथ कक्षा में पढ़ाना, अगर ज़रूरत पड़े तो उन्हें अलग से ट्रेंड टीचर की या अलग से स्पेशल क्लास की ज़रूरत को देना, स्पेशल क्लास देना। तो अलग अलग जो बच्चे सही से पढ़ नहीं पाते हैं, ब्रेन लिपि के थ्रू पढ़ाना। नेक्स्ट है कला सामा सामेकित शिक्षा के माध्यम से विद्यालय परिवेश एवं कक्षाएँ, कक्षाई शिक्षण में बदलाव। यूनिट तीन है विद्यालय शिक्षण की व्यवस्थाएँ। तो कक्षा कक्ष शिक्षण की प्राकृतिक परंपरा परंपरागत बाल केंद्रित लोकतांत्रिक सृजनात्मक आदि।
कक्षा कक्ष विद्यालय का एक प्रमुख अंग होता है। ये इसके बारे में किया गया परंपरागत शुरुआत किस तरह से हुई कक्षा की, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम का अर्थ क्या होता है। बाल केंद्रित का अर्थ है सीखने का की वैसी प्रक्रिया जिसमें बालक सहज स्वभाव से सीखने को प्रेरित हो। बच्चों को खेल, चित्र, वीडियो या अन्य गतिविधियों द्वारा सीखने का प्रयास, सिखाने का प्रयास किया जाता है। पहले क्या होता था, रटने पे जोर दिया जाता था, लेकिन अब बाल केंद्रित शिक्षा है उसकी बात की जा रही है। लोकतांत्रिक यानी वर्तमान समय का कक्षा का कक्ष जो होता है वो लोकतांत्रिक होता है, यानी सभी बच्चों को समान महत्व दिया जाता है, किसी पर्टिकुलर एक बच्चों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता है। सृजनात्मकता, कक्षा ऐसा होता है जिसमें बच्चे खुद से कुछ क्रिएट करते हैं, उनको कुछ नया करने का अवसर प्राप्त होता है। समावेशी कक्षा, यहाँ पे हर तरह के विशिष्ट बालक समान बच्चों के साथ शिक्षा प्राप्त करते हैं। कक्षा कक्ष संचालन, कक्षा की व्यवस्था, कक्षा में संप्रेषण एवं सीखने सिखाने के विविध स्तर, तो इसके बारे में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीखने की योजना, लर्निंग प्लान, अवधारणा, योजना निर्माण, क्रियान्वयन एवं स्व मूल्यांकन। तो जब कोई शिक्षक प्रशिक्षण ले रहा होता है उस दौरान उन्हें कुछ महीने विद्यालय में पढ़ाने का कार्य दिया जाता है, जिससे शिक्षु प्रशिक्षु को व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त होता है। सीखने की योजना का निर्माण करने का उद्देश्य होता है कि एक घंटे में जितना विषय वस्तु के भाग को पढ़ाना है वो पढ़ा सके। तो इस तरह से आमतौर से 45 मिनट की कक्षाएँ होती है। उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि प्रशिक्षु शिक्षक जो होते हैं वो आ, योजना तैयार करते हैं, शिक्षण सामग्री का इस्तेमाल करते हैं, विभिन्न शिक्षण विधियों का इस्तेमाल करते हैं, उसकी योजना तैयार करते हैं और इस तरह से वो एक आ, मतलब टीचिंग लर्निंग एड्स के साथ टीचिंग कराते हैं और फिर वो खुद उसका मूल्यांकन करते हैं। तो उसके बारे में ये सारे दिया गया है। इसमें है कि सूचनात्मक विवरण, विषय वस्तु से जुड़ी पूर्व ज्ञान, जो इस तरह से योजना बनाते हैं उसमें मूल्यांकन लास्ट में होता है और ये सारी चीज़ें जो होती है वो शिक्षक प्रशिक्षक द्वारा खुद खुद भरी जाती है। पाठ्य सहमागी सहगामी व शैक्षणिक क्रियाएं, को करिकुलर एक्टिविटी की बात की जा रही है कि एक साथ चलती रहती है, पाठ्यक्रम के साथ साथ पाठ्य सहगामी क्रियाएं भी चलती रहती है, जिससे शारीरिक विकास, मानसिक विकास और व्यक्तिगत विकास होता है बच्चों का। मुख्य सहगामी क्रियाओं में साहित्य क्रियाएं, शैक्षणिक क्रियाएं, शारीरिक क्रियाएं, कलात्मक क्रियाएं, सामाजिक क्रियाएं आती हैं। क्रियान्वयन इसका कैसे होता है। यूनिट फोर है शिक्षक वृत्तिक विकास यानी प्रोफेशनल डेवलपमेंट के आयाम। अब शिक्षकों का जो है प्रोफेशनल डेवलपमेंट किस तरह से किया जाए, तो आज शिक्षा का जो स्वरूप है उसके लिए शिक्षकों को विशेष तैयारी करने की आवश्यकता होती है। उन्हें नई बातों को सीखने के लिए हमेशा तत्पर व तैयार रहने की ज़रूरत है।
उनसे उम्मीद रखा जाता है कि वे अपने आसपास हो रहे परिवर्तन, शिक्षा संबंधित सर, सर, सरकारी नीतियाँ, तकनीक तकनीकी विकास आदि को जानने के लिए सजग रहें। साथ ही उन्हें अपने विषय का विस्तृत समझ रखने की ज़रूरत है। शिक्षक वृत्तिक विकास में शिक्षक का शिक्षा में योगदान ही सिर्फ काफ़ी नहीं है, बल्कि उनका स्वभाव, गुण, चरित्र, क्षमता भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि उनका व्यक्तिगत आदर्श व्यक्तित्व आदर्श हो। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग में कहा गया है, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग एक में कहा गया है कि शिक्षक का दर्जा एक जटिल वैज्ञानिक संकल्पना है और विभिन्न सांस्कृतिक संदर्भों में इसका अर्थ भिन्न भिन्न हो सकता है। शिक्षकों को सामाजिक परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की आवश्यकता है, क्योंकि शिक्षकों का सामाजिक परिदृश्य उनके वृत्तिक वृत्तिक विकास का अहम अंग है। उन्हें पर्यावरण के प्रति संवेदनशील होना चाहिए। विद्यालय को संचालित करने में उनका अहम योगदान होना चाहिए। तो इस तरह से ये सारी जानकारी होगी तो उसका प्रोफेशनल डेवलपमेंट होगा। शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रम की आवश्यकता होती है। सेवा पूर्व अध्यापक प्रशिक्षण कार्यक्रम होता है। यह प्रशिक्षण सेवा में आने से पहले प्राप्त किया जाता है। प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च स्तरों के लिए प्रशिक्षण की अलग अलग व्यवस्थाएँ होती है। इस तरह से प्रशिक्षण दिया जाता है। सेवाकालीन प्रशिक्षण प्रशिक्षण सेवारत शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाता है। इसका उद्देश्य शिक्षकों के कार्य क्षमता और कुशलता में वृद्धि लाना होता है। मल्टीमीडिया, इंटरनेट, संचार, इस इस सब का महत्व को समझाया जाता है और इसकी जानकारी दी जाती है। विद्यालय में नेतृत्व व्यवस्था और शिक्षक प्रशासनिक सामूहिक शिक्षण शास्त्रीय परिवर्तनकारी, ये टॉपिक है। इस पे नोट्स दिया गया है कि विद्यालय में नेतृत्व व्यवस्था और शिक्षक प्रशासनिक सामूहिक शिक्षण शास्त्रीय परिवर्तनकारी, उसके बारे में प्रशासनिक अध्यापक का क्या काम है, किस तरह से वो नेतृत्व करते हैं, सामूहिक शिक्षण शास्त्रीय परिवर्तनकारी, शिक्षक तनाव प्रबंध अवधारणा, तनाव के कारण एवं निदान। अब जब शिक्षक को किसी मानसिक रूप से, वह शारीरिक रूप से या भावात्मक रूप से अपना संतुलन खो देते हैं तो उनको तनाव से बचने के लिए क्या करना होगा, इसके बारे में दिया गया है। शिक्षकों के जीवन में तनाव को की कुछ प्रमुख कारण यहाँ पे बताए गए हैं कि आत्मविश्वास की कमी होगी, नकारात्मक सोच रखना, स्कूल प्रशासन के साथ किसी मुद्दे पर खींचतान होना, अपने शिक्षक साथियों व सहकर्मियों के साथ अच्छा संबंध स्थापित नहीं होना, पारिवारिक समस्याएँ हो सकती है, भागदौड़, अनिद्रा, इस सब की समस्याओं की वजह से क्या हो सकती है कि उसमें आ, जो है मानसिक रूप से वो बीमार हो सकते हैं। तो उसका निदान जो है, तनाव को दूर करने का जो निदान है ये बताया गया है।
शिक्षक के वृत्तीय विकास के स्वाध्याय लेखन व सहकर्मियों की भूमिका, उसके साथ ही किस तरह से शिक्षक के विकास में मदद कर सकते हैं।
यूनिट पाँच है महत्वपूर्ण शैक्षिक संस्थाएँ, प्रशिक्षण केंद्र व सरकारी योजनाओं की समीक्षात्मक समझ। तो महत्वपूर्ण शैक्षिक संस्थाएँ, प्रशिक्षण केंद्र व सरकारी योजनाओं की समीक्षात्मक समझ, यानी देश भर में ऐसी बहुत सारी संस्थाएँ हैं जो विद्यालय शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए नीतियाँ एवं मार्गदर्शन के तैयार करते हैं। इसी आधार पर राज्य स्तर पर भी कई संस्थाएँ हैं जो विद्यालय के लिए नीति तैयार करते हैं। तो इन सारी नीतियों की जानकारी होनी चाहिए। जैसे जैसे निकटवर्ती जिला स्तरीय संस्था है सी आर सी, स्कूल संसाधन केंद्र, क्लस्टर रिसोर्स सेंटर, प्रखंड संसाधन केंद्र B R C, block resource centre, जिला संसाधन केंद्र यानी D R C, district resource centre. तो ये दिया गया है। सी आर सी से डायरेक्ट स्कूल से सी आर सी जुड़े रहते हैं, बी आर सी से कई सी आर सी जुड़े रहते हैं और डी आर सी से कई बी आर सी जुड़े रहते हैं। तो ये बताया गया है। एक स्कूल में 10 से 15 विद्यालय तथा 40 से 50 शिक्षक होते हैं। इसका स्थापना अपने अंतर्गत आने वाले विद्यालयों के शिक्षकों को प्रत्येक अकादमिक संसाधन सहायता प्रदान करने के लिए किया जाता है। तो ये सारी बातें की गई है। जिला रिसोर्स सेंटर होता है। जिला शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान D I E T DIET, प्रारंभिक शिक्षण शिक्षक शिक्षा महाविद्यालय P T E C, DIET district institute of educational training और पी टी ई सी यानी प्राइमरी टीचर एजुकेशन कॉलेज। तो देश में शिक्षक शिक्षा एवं प्रशिक्षण व्यवस्था में सकारात्मक परिवर्तन लाने हेतु राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में बदलाव लाया गया था, जिसमें देश के प्रत्येक जिले में डाइट खोलने की परिकल्पना की गई थी। डाइट में शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाता था। यहाँ शिक्षकों को उनके कर्तव्य का बोध कराया जाता था। विद्यालयों के उद्देश्य व नियमों से अवगत कराया जाता था। हर एक जिले में एक ही डाइट होता है। स्वतंत्रता के बाद भी प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की कमी तथा प्रशिक्षित शिक्षकों की कमी थी, इसीलिए पी टी ई सी की स्थापना किया गया। यहाँ विशेषकर प्राथमिक विद्यालयों के लिए शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाता है। यह एक जिला में एक से ज़्यादा भी हो सकता है। इस संस्थानों का मुख्य कार्य निम्नलिखित है। स्थानीय स्तर पर प्राथमिक शिक्षक शिक्षा की जरूरत एवं समस्याओं का सर्वेक्षण करना, शिक्षकों में उनके विषय एवं शिक्षण पद्धति में सुधार लाने हेतु प्रयास करना, विद्यालय में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाना। राज्य स्तरीय संस्थाएँ, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद S C E R T. S C E R T की स्थापना state council of educational research and training की स्थापना विद्यालय शिक्षा में गुणवत्ता लाने हेतु सभी राज्यों में स्थापित की गई थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में इसकी परिकल्पना की गई थी और वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे में क्रियान्वयन हुआ था। इसके द्वारा डाइट और पीटीईसी के प्राचार्यों एवं शिक्षकों हेतु प्रशिक्षण भी आयोजित किए जाते हैं। एस सी ई आर टी का जो कार्य है वो है शिक्षा में सुधार लाना, शिक्षक शिक्षा में सुधार लाना, शैक्षिक नवाचारों के लिए प्रचार करना, शैक्षिक संस्थानों के लिए शिक्षण सामग्री तैयार करना, शिक्षकों को सेवाकालीन एवं पूर्व सेवा प्रशिक्षण प्रदान करना, पाठ्यपुस्तक मुहैया कराना, पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम का रूपरेखा तैयार करना। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद BEPC Bihar education project council. इस परियोजना की शुरुआत सन उन्नीस सौ इक्यानवे में बिहार में प्रारंभिक शिक्षा में गुणवत्ता एवं मात्रात्मक सुधार लाने हेतु की गई थी। इसके द्वारा बालिकाओं, अल्पसंख्यकों, समाजों से वंचित व दलित एवं पिछड़े वर्गों की सार्वभौमिक शिक्षा पर जोर दिया गया था। बिहार विद्यालय परीक्षा परिषद B S E B Bihar school examination board, यह राज्य स्तरीय संस्था है जो राज्य के विद्यालयों को मान्यता प्रदान करती है तथा माध्यमिक स्तरों की परीक्षाओं का आयोजन करती है। यह प्रमाण पत्र भी जारी करती है। यह संस्था पटना में है। बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड बी एस एस बी। राष्ट्रीय स्तर की संस्थाएँ N C E R T national council of educational research and training. यह संस्था एक संगठन के रूप में स्थापित किया गया है ताकि शिक्षा से संबंधित नीतियों को लागू करने में राज्य तथा केंद्र सरकार की परामर्श और सहायता प्रदान की जा सके। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। स्कूली शिक्षा में शोध एवं प्रशिक्षण हेतु बेहतर समन्वय एवं कार्यान्वित हेतु परिषद की निम्न प्रमुख इकाई है राष्ट्रीय शिक्षा संस्था, केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान, क्षेत्रीय शिक्षा महाविद्यालय। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा board C B S E, central board of secondary examination New Delhi यह टेंथ और ट्वेल्थ की परीक्षा को आयोजित करती है तथा प्रमाण पत्र देती है। अधिकतर निजी विद्यालय इसके अंतर्गत आते हैं। केंद्रीय विद्यालय तथा नवोदय विद्यालय की भी परीक्षा इसी द्वारा ली जाती है। न्यूपा राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय, national university of educational planning and administration. यह शैक्षिक योजना एवं प्रबंधन के क्षेत्र में क्षमता विकास और शोध कार्य में संलग्न है। इसका कार्य है प्रशिक्षण, अनुसंधान, नवाचार, सुझाव, प्रकाशन, सहयोग। राष्ट्रीय शिक्षा शिक्षक शिक्षा परिषद एन सी टी ई यानी national council for teacher education. देश में अध्यापकों को प्रशिक्षण समुचित ढंग से मिले इसकी जिम्मेदारी इसकी है। इसका केंद्रीय मुख्यालय नई दिल्ली में तथा चार क्षेत्रीय मुख्यालय जयपुर, भोपाल, भुवनेश्वर तथा बेंगलौर में है। अंतर्राष्ट्रीय एवं गैर सरकारी संस्थाएँ UNICEF, United Nations International Children's Emergency Fund, सामाजिक विकास में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका प्रमुख कार्य है जो बच्चे विद्यालय नहीं जाते हैं इनको औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत लाने का काम करना, बालिका वंचित व दलित वर्गों का सशक्तिकरण करना, शिक्षण अधिगम सामग्री का विकास एवं शोध। सर्व शिक्षा अभियान, इसके अंतर्गत शैक्षिक वातावरण को सुखद एवं सुविधा युक्त बनाना, छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करना, सब पढ़े सब बढ़े।
इसका नारा है सब शिक्षा अभियान का। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान रमशा, इस योजना को मार्च 2009 में लागू किया गया था। इसका मुख्य लक्ष्य था माध्यमिक स्तर तक बच्चों को का पहुंच बढ़ाना तथा गुणवत्ता में सुधार लाना। साथ ही यह शैक्षिक संस्थान भी संसाधन भी मुहैया कराती है। पढ़े चलो बढ़े चलो रमसा। समेकित बाल विकास योजना, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस, यह केंद्र सरकार का प्रोग्राम है। इसके अंतर्गत छः वर्ष तक के बच्चों को संतुलित आहार, पूर्व प्राथमिक शिक्षा तथा स्वास्थ्य संबंधित सहायता प्रदान की जाती है। Thanks for watching my channel A R concept learning.